स्वागत है जी आपका Sports Hour पर। मेरा नाम है आकाश और बात करेंगे fakhar zaman की and the legendary Virender Sehwag. उनकी एक जो स्टेटमेंट है, जिस उनका एक जो ट्वीट है जो बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, क्योंकि देखिए fakhar zaman ने जब न्यूजीलैंड के वर्सेस एक धमाकेदार 126 रनों की पारी खेली, पाकिस्तान को वर्ल्ड कप जो वर्ल्ड कप के बाहर होने की दहलीज पर थी, उनको अपने देश को, अपनी पूरी टीम को वापस खचेड़ कर लाए कि भाई मैं हूं, मैं अपनी टीम को आगे लेकर जाऊंगा। तो उस पारी के बाद सोशल मीडिया पर आग लग गई, आप कह सकते हैं सोशल मीडिया पर ट्वीट्स की बाढ़ आई, बहुत ही स्पेशल ट्वीट्स भी आए, चैंपियन प्लेयर्स के ट्वीट्स आए। लेकिन वीरेंद्र सहवाग का जो ट्वीट करने का अंदाज है, तरीका है, लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आता है और उनके ट्वीट्स बहुत ज्यादा ट्रेंड भी करते हैं। मतलब बेबाक होकर वो अपने ट्वीट्स करते हैं, अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं और लोगों को वो चीज बहुत ज्यादा पसंद आती है। क्रिटिसाइज भी करते हैं, तारीफ भी करते हैं और एक बड़ा ही जबरदस्त तंज भी कसा है उन्होंने इमाम उल हक पर। क्या है पूरी कहानी आपको बताएंगे इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले प्लीज आप Sports Hour को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। देखिए हमारे प्लेटफॉर्म Sports Hour पर हमने बार बार जब भी fakhar zaman की बात हुई है, हमने एक रेफरेंस ड्रॉ करी है एज it is. तो आप the great Virender Sehwag से कंपैरिजन नहीं करते, लेकिन एक रेफरेंस हमेशा बनती है। fakhar zaman और वीरेंद्र सहवाग में क्या चीज कॉमन है कि भाई देखिए कंसिस्टेंसी पर ज्यादा मत जाइएगा, लेकिन इंपैक्ट कूट कूट कर भरा हुआ है। दोनों ही प्योर मैच विनर्स रहे हैं। वीरेंद्र सहवाग अपने जमाने में, अपने खेल खेलने के दिनों में आप कह सकते हैं कि जिस दिन वीरेंद्र सहवाग का बल्ला चलता तो भाई ऑपोजिशन खौफ में आ जाता। Same with fakhar zaman, fakhar zaman भी वैसे ही खिलाड़ी है। फॉर्म खराब होने के बावजूद वो, बाद वो टीम से बाहर थे, इंजरी का बहाना दिया गया, पता नहीं देखिए इंजरी मतलब थी उनको जो उनके लिए बताई गई कि भाई नी इंजरी था, इस तरीके से वो बाहर हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये बातें उठाई गई, सवाल उठाए गए कि पाकिस्तान टीम ने खराब फॉर्म के चलते वहां पर fakhar zaman को बाहर कर दिया। अब बड़ा जो ट्वीट किया है वीरेंद्र सहवाग ने एक धमाकेदार पारी के बाद, दो पारी एक्चुअली fakhar zaman ने बांग्लादेश के अगेंस्ट भी बहुत जबरदस्त स्कोर किया, लेकिन जो पारी उन्होंने चिन्नास्वामी स्टेडियम में अंडर सो मच प्रेशर कि पाकिस्तान मैच हारा तो सीधा बैक पैक करके आपको वापस घर जाना है, लेकिन इतने बड़े मोमेंट पे 126 रन की नाबाद पारी, धमाकेदार पारी खेली, उस पर क्या ट्वीट करा आपके सामने पढ़ के बताएंगे और एग्जैक्टली बताएंगे भी क्या रेफरेंस उन्होंने ड्रॉ करा है, किस तरीके से सेलेक्टर्स पर सवाल उठाए हैं, टीम मैनेजमेंट पर सवाल उठाए हैं, जो आप कह सकते हैं कि भाई जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस रहता है fakhar zaman को बाहर करने का, किन लोगों ने दिमाग ये लगाया है कि भाई आप fakhar zaman जैसे मैच विनर को बाहर बिठाएं, बेंच पर बिठाएं इतना इतने क्रूशियल मैचेस में। क्या कुछ कहा उन्होंने बताते हैं। What an innings by fakhar zaman, by far Pakistan best batter. जिस टीम में बाबर आजम नंबर वन ओडीआई बैटर करीबन साठ के एवरेज से रन करते हैं भाई, वहां पर आपके बाकी खिलाड़ी रिजवान ने अच्छी परफॉर्मेंसेस दी हैं, लेकिन उन्होंने कह दिया by far Pakistan best batter. ये वीरेंद्र सहवाग की बड़ी स्टेटमेंट है, बाबर आजम नहीं fakhar zaman है पाकिस्तान के best batter according to Virender Sehwag.
Which brains kept him on the bench for the best part of the tournament, God knows. अब उन्होंने साफ सीधा ये सवाल उठाया कि जो ये इंजरी का हवाला दिया गया कि उनको नी इंजरी थी, हम बार बार विजुअल्स यहां पर चला रहे हैं, हमारे प्लेटफॉर्म पे हमने आपको बताया बार बार कि fakhar zaman प्रैक्टिस में आपको भाई पूरे फुल फ्लेज तरीके से वहां पर प्रैक्टिस करते हुए नजर आ रहे हैं, ताबड़तोड़ शॉट्स वहां पर लगा रहे हैं, लेकिन उनके बारे में कहा गया is not hundred percent fit. जबकि लोगों ने फिर सवाल उठाया कि भाई इस ये कैसा हो सकता है, वो आपको प्रैक्टिस में पूरे फिट नजर आ रहे हैं लेकिन आपने उनको ड्रॉप किया हुआ है, किसके लिए? इमाम उल हक के लिए, जिनका टूर्नामेंट बहुत ऑर्डिनरी गया। अब आप कह सकते हैं इंपैक्ट वाइज तो देखा जाए तो भाई जमीन आसमान का फर्क है fakhar zaman की इंटेंट में और इमाम की इंटेंट में। वो साफ सीधा बैटर के कैलिबर की हम बात करते हैं, बैटर के पोटेंशियल की हम बात करते हैं, fakhar zaman भाई काफी बेहतर खिलाड़ी हैं। तो उन्होंने एक तंज वहां पर जाते जाते ट्वीट में उन्होंने उन पर भी कस दिया, मैनेजमेंट पर तो कसा ही कि भाई which brains kept him on the bench for the best part of the tournament. ये उन्होंने टीम जो आपके पाकिस्तान का थिंक टैंक है, चाहे वो मिकी आर्थर साहब हों, चाहे वो उनके सेलेक्टर्स हों, सब पर ही सवाल उठा दिया, या कप्तान भी हो, इवन बाबर आजम पर भी उनका शायद ये तंज कसने का एक तरीका था कि भाई किसने इतना बड़ा दिमाग लगाया, किसने, कौन अपना दिमाग चला रहा है कि आप fakhar zaman को टूर्नामेंट के इतने क्रूशियल मैचेस से बाहर कर दे रहे हो। फिर उन्होंने जाते जाते एक ट्वीट लिख दिया यहां पर, प्रोटीन की भी कमी नहीं, जज्बे की भी कमी नहीं, कि भाई ये प्रोटीन प्रोटीन का हवाला मत दीजिए। प्रोटीन से साफ सीधा तंज उन्होंने कसा है इमाम उल हक पर, जिन्होंने एक बड़े ही आप कह सकते हैं एक अटपटी सी बात प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दी कि भाई हम छक्के इसलिए नहीं मार पा रहे, हमारे खाने में प्रोटीन की कमी है। तो वो ना समझी थी, प्रोटीन की बात नहीं करते, जज्बा दिखाना होता है जो fakhar zaman ने दिखाया। तो उन्होंने कहा कि भाई इस बंदे में प्रोटीन की भी कमी नहीं है और जज्बे की भी, जज्बा हो तो आप बहाने नहीं बनाते, एक्सक्यूजेज नहीं बनाते, दम दिखाकर देश को मैच जिताते हो, जो कि fakhar zaman ने करा। तो बड़ा ही स्पेशल ट्वीट Virender Sehwag सर ने करा और I think fakhar zaman काफी खुश होंगे कि भाई अगर उनकी रेफरेंस, हम भी अगर उनकी रेफरेंस जोड़ पा रहे हैं वहां पर, तो उनको तो यही लगे थे कि वीरेंद्र सहवाग इस तरीके के बैटर्स जो हम fakhar zaman को देखते हैं, इंपैक्ट, धमाकेदार इंपैक्ट और एक प्योर एंटरटेनर, भाई उनके लिए तो वीरेंद्र सहवाग जैसे खिलाड़ी है मतलब आइडलाइज करने चाहिए। मतलब आपको ये होता है कि यार वीरेंद्र सहवाग जैसे क्रिकेट खेलना, यार वैसा तंज, मतलब आप कह सकते हैं कनेक्शन भी जोड़े जाना एक बड़ी चीज है fakhar zaman के लिए। तो जी फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं लेता हूं इजाजत। जय हिंद, जय भारत।